कभी कभी बैठे बैठे मन करता है कि बालों के साथ कुछ नया करें और कुछ नया करने का मतलब है नो नो chemicals होंगे, क्या लगाएँ कि खूब सुंदर सा रंग आ जाए और जब चाहें उतार दें। अच्छा किसी की वेडिंग है या कुछ फ़ोटोशूट है या यूँ ही टाइम पास करना है और बालों में एक सुंदर सा रंग आए, चमक आए और मेरे बाल ख़राब भी ना हो। यदि आप ऐसा कोई video देख रहे हैं तो video बिल्कुल आपके लिए है। और हाँ, इसमें बिल्कुल chemicals नहीं है और सबसे अच्छी बात है जब आप इसे लगाते हैं तो ये बालों में एक्स्ट्रा शाइन और बाउंस भी देता है। ये बालों को काफ़ी हद तक स्ट्रेट भी करता है। इसमें आयरन की मात्रा बहुत ज़्यादा है और बहुत ही रीजनेबल और कॉस्ट इफ़ेक्टिव है। और हाँ, इस रेमेडी को सफ़ेद बाल, काले बाल या आपके बाल कैसे भी हों उन पे यूज़ किया जा सकता है। हम ले रहे हैं चुकंदर के छिले हुए टुकड़े। ये धूप में आप सुखाइएगा प्लीज़, जूस या ताज़ा चुकंदर या बाज़ार का पाउडर मत लीजिएगा। जूस या ज़्यादा जो ताज़ा जो चुकंदर है उसमें थोड़ी खुजली होती है तो इन्हें सुखा लीजिएगा और बाज़ार का पाउडर तो बिल्कुल भी काम में मत लीजिएगा। सर्दियों में ठंड ना लगे तो पाँच से सात हम लौंग भी काम में लेंगे और इन दोनों सामग्रियों को आप मिक्सी के जार में डाल के पीस लीजिए। थोड़ा पिस जाए तो डेढ़ चम्मच डाल दीजिएगा कॉफ़ी पाउडर जो हम ड्रिंक के काम में लेते हैं। कॉफ़ी खूबसूरत रंग देगी, साथ में कंडीशनिंग करेगी और बालों को चमकदार बनाएगी। ये स्टेप एकदम ऑप्शनल है। एक बात की मैं आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी कि ताज़ा ही बनाएं, बना के स्टोर मत कीजिएगा, प्लीज़ फ्रेश ही बनाएं इसे हमेशा। और अब आप एक ले लीजिएगा पैन, इसमें डाल दीजिएगा पानी। मैंने आयरन का लिया है, लोहे की कढ़ाई ली है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं और अगर लोहे की कढ़ाई है तो बहुत अच्छी बात है। शुरू में जब आप पहली बार बनाएंगे तो क्वांटिटी कम ना बने इसलिए थोड़ी ज़्यादा बनाइएगा और उसके बाद मेज़रमेंट कर लीजिएगा कि आपको कितना चाहिए। और जब पानी हल्का सा गर्म हो जाए तो इसमें मैं डाल रही हूँ पिसा हुआ ये सारा पाउडर। मैं एक बार आपको पाउडर की कंसिस्टेंसी भी चेक कराना चाहती हूँ कि पिसने के बाद में ये कैसा दिखता है। बहुत महीन नहीं है और हमें इसे भी छानना भी नहीं है, ये इस तरह आपको दरदरा दिखेगा। तो जितनी आपकी फ़ाइन मिक्सी है उतना अच्छा ही पीस देगा। और गर्म पानी में डालते देखिए इसका रंग अब आना तैयार है, बेहद खूबसूरत है। पर हम थोड़ा रंग पका लेंगे तो ताकि लंबे समय तक हमारे बालों में रुका रहे। इसको आ, हम तकरीबन 10 से 15 मिनट जो है धीमी आंच पे उबालेंगे ताकि इसमें उबाल अच्छे से आ जाए, हल्की हल्की जालियां बनने लगे और उसके बाद हम रात भर इसे ठंडा होने देंगे और लोहे की कढ़ाई को इसके साथ रिएक्ट होने देंगे।
आप चाहें तो नॉर्मल कढ़ाई में भी बना सकते हैं, पर उसमें रंग बहुत burgundy नहीं आएगा।
बारह घंटे के बाद आप इस तरह से देखेंगे कि जो आपका hair पैक है उसने पानी पूरी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है। आप इसे किसी चलनी की मदद से कटोरे में डाल के और छान लीजिएगा। जो बचा हुआ इसका ऊपर जो रहेगा पल्प, उसे आप फेंकेगा नहीं, उसकी प्रोसेस हम आगे देखेंगे। अब ये जो आप रंग देख रहे हैं, खूबसूरत कॉफ़ी, लौंग और बीट रूट के साथ लोहे की कढ़ाई का कमाल है। अब इसका लगाने का तरीका देख लेते हैं। आप चाहें तो इसे hair वॉश यूं ही कर सकते हैं शैम्पू करने के बाद, या आप शैम्पू करे हुए हेयर्स में इस तरह के पानी को कॉटन की मदद से लगा सकते हैं, या फिर एक आप केले के साथ इसे पीस सकते हैं और hair पैक बना के अपने बालों में लगा सकते हैं। जब आप केले के साथ इसे पीसते हैं hair पैक बनाने के लिए तो ये और ज़्यादा बालों में न्यूट्रिशन देता है। ये आप पे निर्भर करता है कि आपको सिर्फ फैशन कलर चाहिए, यानी एक बार लगा के ही धोना है, या आप बार-बार इसे लगा के रिपीट करके और खूबसूरत रेडिश, मैरूनिश या रेडिश ब्लैकिश या बरगंडी शेड अपने बालों में चाहते हैं, या आप सिर्फ सफ़ेद बाल हैं उनको टचअप करने के लिए बाहर अगर जा रहे हैं तो कॉटन में लेके रूट्स में इसे लगाना चाहते हैं। पूरी तरह से आप पे निर्भर करता है कि आप किस तरह से इसे एक्सपेरिमेंट करते हैं। लगाने का एक सिंपल तरीका ये है कि आप इसे धुले हुए बालों में जिसमें अच्छे से शैम्पू किया गया हो, कंडीशनर ना किया गया हो, उसमें या तो जो है हेयर मास्क के जैसे लगाएं, या फिर आप जो है छिड़क लें जैसे हम हेयर स्प्रे करते हैं, या फिर आप कप के अंदर डाल के हेयर वॉश करने के बाद में इसे डाल दें। उसके बाद आपको इसे धोना नहीं है। लेकिन अगर आप इसे कंडीशनर की जैसे लगाते हैं तो साफ़ पानी से धो लीजिएगा। और आपको बस ध्यान रखना है कि पानी से थोड़ा ये रंग ट्रिप करेगा तो आप ब्लैक टॉवल लगा के रखें ताकि जब तक बाल सूखे नहीं आपके कपड़ों पे ना आए। अगर आप इसकी लगातार एप्लीकेशन करते हैं तो ये खूबसूरत परमानेंट कलर आपके हेयर्स में देता है। बचा हुआ जो इसका पल्प है आप इसे पीस के हेयर मास्क के जैसे लगा सकते हैं या अपने पौधों में डाल सकते हैं। एक बेहतरीन खाद का काम करता है। उम्मीद है video आपको पसंद आया होगा। अपना ध्यान रखिए, सुंदर लगें और स्वस्थ रहें, और हाँ, रिजल्ट्स ज़रूर बताइएगा। मैं जल्दी मिलूंगी नए वीडियोस के साथ, तब तक टेक केयर, बाय।